सत्वास की काठा फोर्ड थाना पुलिस ने 24 घंटे में अंधे कतल का खुलासा किया है हत्या के आरोपी को पुलिस ने गिरफतार कर नियाले भेज दिया थाना प्रभारी हीना डावर ने जानकारी देते हुए बताया कि थाना काठा फोर्ड श्वेत्र के ग्राम बिजवार में पुलिस को सूचना मिली थी कि बिजवार निवासी दिनेश म्रत अवस्था में पाया गया है पुलिस ने इस मामले में तुरंद कारवाही करते हुए मामले का खुलासा किया मृतक के परिजवनों ने बताया कि 22 स्थमबर को दिनेश पानी गाउं के कैलाश माली के यहां मजदूरी के पैसे लेने गया था जो वापस नहीं लोटा पुलिस ने जब कैलाश माली से पूछता अचकी तो उसने बताया कि दिनेश खेद पर आया था जिन से पैसे की मांग की थी इस बात को लेकर हम दोरों के बीच में विवाद हो गया विवाद में दिनेश की मौत हो गई आरोपी के अपराद कबूल करने के बाद उसे पुलिस ने गिरफतार कर जेल भेज दिया है बिजवाड ताकड में किसी अध्यात वेक्ति की लाश मुझी है तो संबनी स्पोर्ट्स के साथ वहाँ पर पहुंची बहुंसे लोग एकत्वित है लाश वाश को देखा तो उसकी पहचान दिनेश पिता भुडमल निवासी बिजवाड के रूपना हुई थी शंका के आधार पे फिर केलाश माली को से बाचीत की गई कथन लिये गया है तो उसके द्वारा बताया गया था लटक उसके खेट पे उधारी के पैसे माहने गया था आरूपी ने कहा कि अभी पैसे नहीं है बाड में दे देंगा उसी बात को लेकर उन दोनों के बीच में कहा सुनी हुई गाले गुपता हुई तो आरूपी ने वहीं से डंडा उठा के उसके सीर पे मार दिया जिसके कारण वह अच्ये तवस्ता में वहीं पढ़ गया और आरूपी ने लाश को पॉलीथीन में रख कर गाड़ी तक ले गया है गाड़ी में रखना उसके बाद बिजवार पाठे पर लाकर ठेट दिया आप देख रहे हैं डखल नियूड